नमस्कार दोस्तों, धाकड़ साइंस क्लासेस में आपका स्वागत है। दोस्तों हम आज GK test series number part three की बात करेंगे। इसमें हम पंद्रह ऐसे बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेंगे जो सिंपल है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा स्लाइड पे। पहला क्वेश्चन पहला क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा कि राष्ट्रीय विज्ञान दिवस, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस किस दिन मनाया जाता है? क्वेश्चन है आपके सामने, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शन है 21 जनवरी, ऑप्शन बी 21 मार्च, 28 फरवरी, ऑप्शन डी 23 मार्च। तो इनमें से आपको बताना है कि राष्ट्रीय विज्ञान दिवस किस दिन मनाया जाता है। तो ऑप्शन हमारा होगा सी। ऑप्शन क्या होगा? सी। आपको पता ही होगा 28 फरवरी को विज्ञान दिवस क्यों मनाया जाता है। तो सर सी वी रमन का नाम सुना होगा आपने, जिन्हें मतलब अट्ठाईस फरवरी अट्ठाईस फरवरी उन्नीस सौ अट्ठाईस को, अट्ठाईस फरवरी उन्नीस सौ अट्ठाईस को रमन प्रभाव की खोज की थी। ये रमन प्रभाव बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आपको याद रखना है रमन प्रभाव। तो रमन प्रभाव की खोज कब की गई, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो 28 फरवरी 1928 में रमन प्रभाव की खोज की गई थी और सर सी वी रमन ने की थी। तो दोस्तों क्वेश्चन आ जाए कि रमन प्रभाव की खोज पर सर सी वी रमन को नोबेल पुरस्कार कब मिला? तो नोबेल पुरस्कार इन्हें इन्हें मिला था 1930 में, दो साल बाद, यानी कि इनकी खोज के दो साल बाद सर सी वी रमन को नोबेल पुरस्कार दिया गया था 1930 में। तो ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ऑप्शन सी, इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा 28 फरवरी। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया आपके सामने। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नौसेना दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, नौसेना दिवस किस दिन मनाया जाता है? क्वेश्चन दूसरा है आपके सामने कि नौसेना दिवस किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शन ए सात अगस्त, ऑप्शन बी सोलह सितंबर, ऑप्शन सी चार दिसंबर और ऑप्शन डी आठ फरवरी। आपको बताना है नौसेना दिवस कब मनाया जाता है। आप ऑप्शन बताइए। चलिए इसका आंसर मैं बताता हूँ, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नौसेना दिवस कब मनाया जाता है? अट्ठाईस सी ऑप्शन चार दिसंबर को। नौसेना दिवस कब मनाया जाता है? चार दिसंबर को। तो आपको पता होगा कि चार दिसंबर को ही नौसेना दिवस क्यों मनाया जाता है। तो आप एक तारीख नोट कर लीजिए, चार दिसंबर, चार दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर, चार दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर। तो दोस्तों चार दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर को क्या हुआ था आपको पता है? चार दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर को क्या हुआ था सोचिए जरा। चार दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर को ऑपरेशन ट्राइडेट चला था। ऑपरेशन ट्राइडेट चला था, कब चला था? चार दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर को। तो इसमें क्या हुआ था कि मतलब भारत और पाकिस्तान के, भारत और मतलब पाकिस्तान और बांग्लादेश के बीच में युद्ध हो रहा था, तो भारत ने बांग्लादेश का साथ दिया था। तो जब से मतलब ये ऑपरेशन चला ना, मतलब कराची पर यहाँ पर मतलब बम गिराए थे भारतीय नौसेना ने, तो उन भारतीय नौसेना की बहादुरी बहादुरी मतलब चार दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर को मतलब विश्व के सामने आई, तो उसी दिन से नौसेना दिवस मनाया जाता है। और बात करें हम नौसेना दिवस का गठन कब हुआ, तो उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ पचास तारीख आपको याद रखनी है। इसी दिन, इसी साल मतलब नौसेना दिवस का गठन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। इसका ऑप्शन चार दिसंबर हो जाएगा, याद रखना चार दिसंबर को नौसेना दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीसरा क्वेश्चन दिख रहा होगा आपको। तीसरा क्वेश्चन है राष्ट्रीय एकता दिवस। क्वेश्चन है हमारे पास, राष्ट्रीय एकता दिवस किस दिन मनाया जाता है? क्वेश्चन पढ़ लीजिए ध्यान से, राष्ट्रीय एकता दिवस किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शन ए है दो जून, ऑप्शन बी है चौदह जुलाई, ऑप्शन सी है दो अक्टूबर और ऑप्शन डी है इकतीस अक्टूबर। तो आपको बताना है कि राष्ट्रीय एकता दिवस कब मनाया जाता है। तो दोस्तों बात करें तो पहले तो यह उन्नीस नवंबर को मनाया जाता है, लेकिन आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि सर अब उन्नीस उन्नीस नवंबर तो ऑप्शन में है ही नहीं, तो उन्नीस नवंबर नहीं है तो अब ऑप्शन में क्या होना चाहिए? तो ऑप्शन में है हमारा इकतीस अक्टूबर। तो ये क्यों इकतीस अक्टूबर को ही क्यों होना जाता है? तो आपको पता होगा कि इकतीस अक्टूबर को किसकी जयंती आती है, तो सरदार वल्लभ भाई पटेल का नाम सुना है आपने, उन्हीं की जयंती आती है इकतीस अक्टूबर को। तो भारत सरकार ने अभी मतलब दो हज़ार उन्नीस से ही मतलब राष्ट्रीय एकता दिवस की घोषणा कर दी थी कि मतलब ये राष्ट्रीय एकता दिवस अब हम इकतीस अक्टूबर को ही मनाएंगे, तो तब से ये मनाया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन को ओर बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौथा क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है ये कि सेना दिवस, ऑप्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आर्मी डे यानी कि सेना दिवस किस दिन मनाया जाता है? आर्मी डे किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शन आपके सामने है चार सितंबर, सात दिसंबर, छब्बीस फरवरी और पंद्रह जनवरी। तो बताइए आपको ऑप्शन में कौन सा आंसर होगा। तो चलिए मैं इसका आंसर बताता हूँ कि सेना दिवस डी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। पंद्रह जनवरी को सेना दिवस मनाया जाता है। आर्मी डे कब मनाया जाता है? पंद्रह जनवरी को मनाया जाता है। तो अब क्वेश्चन आ जाए कि सेना दिवस तो पंद्रह जनवरी को मनाया जाता है, लेकिन मतलब सेना का गठन कब हुआ, भारतीय नौसेना का, भारतीय सेना का गठन कब हुआ? तो इसका आज़ादी के बाद यानी कि पंद्रह जनवरी, पंद्रह जनवरी, पंद्रह जनवरी उन्नीस सौ उनपचास, पंद्रह जनवरी उन्नीस सौ उनपचास से ही भारतीय सेना का गठन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन पांचवा है हमारा, इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ये क्वेश्चन आ गया आपके सामने पांचवा। पांचवा क्वेश्चन है कि मलेरिया दिवस किस दिन मनाया जाता है? यहाँ अगर विश्व मलेरिया दिवस आ जाए ना तो भी एक ही बात है ये। तो मलेरिया दिवस किस दिन मनाया जाता है, विश्व मलेरिया दिवस दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो ऑप्शन ए है हमारे पास चौदह फरवरी, ऑप्शन बी है इक्कीस मार्च, ऑप्शन सी है पच्चीस अप्रैल और ऑप्शन डी है सत्रह सितंबर। तो आप बताइए आंसर क्या होगा इसका। तो चलिए मैं इसका आंसर बता देता हूँ।
सबसे पहले तो आपको ये ये ध्यान रखना है कि विश्व मलेरिया दिवस और मलेरिया दिवस ये एक ही है। अगर आप क्वेश्चन में यहाँ अगर मैं विश्व लिख दूँ तो कंफ्यूज मत होना कि सर विश्व मलेरिया दिवस कब मनाया जाता है। ये सब सेम ही है कि विश्व मलेरिया दिवस और मलेरिया दिवस 25 अप्रैल को ही मनाया जाता है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन छठवां है आपके सामने, इसको मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ। हाँ, ये छठा क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा कि शहीद दिवस, शहीद दिवस किस दिन मनाया जाता है। क्वेश्चन है आपके सामने, शहीद दिवस किस दिन मनाया जाता है। ऑप्शन ए है तीस जनवरी, ऑप्शन बी है तेरह फरवरी, ऑप्शन सी है पंद्रह मार्च और ऑप्शन डी है बाईस अगस्त। तो जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा, शहीद दिवस किस दिन मनाया जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ए, तीस जनवरी। अगर यहाँ ऑप्शन में ए नहीं हो तो आपको एक दूसरा ऑप्शन भी मिल सकता है जो कि तेईस मार्च होगा। तेईस मार्च को भी शहीद दिवस मनाया जाता है। आपको पता ही होगा कि तीस जनवरी को क्या हुआ था, महात्मा गांधी की हत्या की गई थी तीस जनवरी को। तो और तेईस मार्च को क्या हुआ था, तेईस मार्च को आपको पता ही होगा कि भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव जी की को फांसी लगाई गई थी। तो उस दिन भी शहीद दिवस मनाया जाता है। तो ये दोनों शहीद दिवस को आपको याद रखना है, तारीख दोनों में से एक ऑप्शन में हो सकती है। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इसमें ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सातवां क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा। सातवां क्वेश्चन, सातवां क्वेश्चन आपके सामने आ गया है। तो सातवें क्वेश्चन की हम बात करते हैं कि राजीव गांधी का जन्म दिवस, ये इसमें क्वेश्चन में ही क्वेश्चन है। देखिए राजीव गांधी का जन्म दिवस बीस अगस्त को किस रूप में मनाया जाता है। क्वेश्चन है, क्वेश्चन आ जाए कि राजीव गांधी का जन्म दिवस किस तारीख को मनाया जाता है, तो यहाँ एक आंसर होगा है बीस अगस्त। अब इसका आंसर, इस क्वेश्चन का आंसर देखते हैं। तो राजीव गांधी का जन्म दिवस बीस अगस्त को किस रूप में मनाया जाता है। तो ऑप्शन ए है हमारे संकल्प दिवस, ऑप्शन बी है राष्ट्रीय एकता दिवस। आपको पता ही होगा राष्ट्रीय एकता दिवस तो अभी हमने इकतीस अक्टूबर पढ़ा है, इकतीस अक्टूबर पढ़ा है। तो ऑप्शन बी सी है आतंकवादी विरोध दिवस और ऑप्शन डी है राष्ट्रीय सद्भावना दिवस। तो आंसर क्या होगा आप बताइए जल्दी से, इसका आंसर क्या होगा। तो इसका आंसर डी होगा। राजीव गांधी का जन्म दिवस बीस अगस्त को अभी आ रहा है बीस अगस्त, तो इसे राष्ट्रीय सद्भावना दिवस के रूप में मनाया जाता है। D option is correct answer. आठवां क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है, आठवां क्वेश्चन आपके सामने आ गया है। तो क्वेश्चन है कि प्रसिद्ध, आठवां क्वेश्चन है प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर, प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ अवस्थित है। जल्दी से आप इसका आंसर बताइए, प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ पर अवस्थित है। ऑप्शन ए है भद्राचलम, ऑप्शन बी है चंद्रब्रह्म और ऑप्शन सी है हम्पी और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो ये सब दक्षिण भारत के ही स्थल हैं। तो आपको बताना है कि प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ पर स्थित है। तो आपने विजयनगर साम्राज्य का नाम सुना ही होगा, ये उसी क्षेत्र में है हम्पी। हम्पी का नाम सुना होगा, ये कहाँ है हम्पी, कहाँ है? अभी वर्तमान में क्वेश्चन आ जाएगी हम्पी कहाँ है, तो हम्पी है कर्नाटक में। हम्पी कहाँ पर स्थित है? कर्नाटक में स्थित है।
हम्पी कहाँ पर स्थित है? कर्नाटक में स्थित है। और यह हम्पी है ना जो विजयनगर साम्राज्य का ही एक हिस्सा था और यह मंदिर के बारे में कहा जाता है कि यह पंद्रहवीं सदी में बनाया गया था, विक्रमादित्य फोर्थ ने बनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा नवा क्वेश्चन। नवा क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा स्लाइड पे। क्वेश्चन आ गया है कि हिंद भारत की जनता के संदर्भ में, मतलब हिंदुस्तान या हिंद भारत की जनता के संदर्भ में हिंदू, ये हिंद, हिंदू, हिंदू ये शब्द है, हिंदू शब्द का प्रथम बार प्रयोग किसने किया था? ऑप्शन ए है अरबों ने, ऑप्शन बी है यूनानियों ने, ऑप्शन सी है रोम वासियों ने, ऑप्शन डी है चीनियों ने। तो हिंदू यानी ये रिलीजन, इसे धर्म कहते हैं हिंदू, तो यह शब्द सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? तो यह प्रयोग किया था अरबों ने। ए ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो आपको पता होगा कि अरबों को, अरबों के भारत में बहुत सारे आक्रमण हुए थे, मतलब सातवीं सदी, यानी कि सातवीं सदी से अरब लोग थे जो कि भारत पर आक्रमण करते थे। इन्होंने पहला आक्रमण किया था 712 ईस्वी में, आपको पता ही होगा, मोहम्मद का मोहम्मद बिन कासिम और राजा दाहिर सेन के मध्य युद्ध लड़ा गया था और भारत का पहला जोर हुआ था यहाँ पर। तो यहीं से मतलब अरबों का आक्रमण माना जाता है और इन्होंने हम हिंदुओं को हिंदू शब्द दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा दसवां क्वेश्चन आपके सामने आ रहा आ गया है इकोनॉमी से एक क्वेश्चन कि क्वेश्चन है हमारा एस ई जेड यानी कि सेज का पूर्ण रूप क्या है, यानी कि इसकी फुल फॉर्म पूछ रहे। तो ऑप्शन ए है special economic zone, option B है स्मॉल इकोनॉमिक जोन और ऑप्शन सी है सर्विस इकोनॉमिक जोन और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर इसका आंसर होगा ए, इसका आंसर होगा A, special special economic zone यानी कि विशेष आर्थिक जोन, विशेष आर्थिक क्षेत्र, विशेष आर्थिक क्षेत्र इसका आंसर होगा option number A. Next question की ओर बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन ग्यारहवां क्वेश्चन आपके सामने दिख रहा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। आपके सामने दिख रहा है कि ग्यारहवां क्वेश्चन है कि किसने कहा था, किसने कहा था तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, यह वाक्य किसने कहा था? ऑप्शन ए है भगत सिंह ने, ऑप्शन बी है चंद्रशेखर आज़ाद ने, ऑप्शन सी है अरविंद घोष ने और ऑप्शन डी है डॉक्टर सुभाष चंद्र बोस ने। तो जल्दी से आओ, ये तो आपको पता ही होगा कि डॉक्टर सुभाष चंद्र बोस ने ये कहा था कि तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। लेकिन अगर क्वेश्चन ऐसे आ जाए कि तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, यह नारा या यह वाक्य डॉक्टर सुभाष चंद्र बोस ने यह भाषण किस कहाँ के भाषण में कहा था? तो इन्होंने रंगून में एक भाषण दिया था, रंगून के जुबली हॉल में एक ऐतिहासिक भाषण हुआ था इनका। वहाँ पर इन्होंने कहा था कि तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। एक नारा और दिया था इन्होंने, दिल्ली चलो। क्या एक नारा और दिया था इन्हें वहाँ पर, दिल्ली चलो। और ये उन्होंने ये भी महात्मा गांधी को मतलब राष्ट्रपिता की उपाधि भी इन्होंने उसी भाषण में, ऐतिहासिक भाषण में दी थी जो कि रंगून में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट बारहवां क्वेश्चन है आपके सामने, वापस ये सुभाष चंद्र जी बोस का ही क्वेश्चन आ गया है। तो क्वेश्चन है सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर में दिल्ली चलो का नारा कब दिया था? ये सिंगापुर में मतलब आर्मी के साथ दिया था और भाषण इन्होंने रंगून में दिया था। तो ऑप्शन क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा कि सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर में दिल्ली चलो का नारा दिया था, कब दिया था? सन पूछ रहे, वहाँ उन्होंने भाषण में दिया और यहाँ सन पूछ रहा है, तो ये दिया था उन्नीस सौ, ऑप्शन पढ़ लेते हैं पहले। ऑप्शन है उन्नीस सौ बयालीस, उन्नीस सौ तैंतालीस, उन्नीस सौ चौवालीस और उन्नीस सौ पैंतालीस। ये तो सीरीज जो है ऑप्शन आ गए, तो इसका करेक्ट आंसर रहेगा उन्नीस सौ तैंतालीस। कब दिया था? तो पाँच जुलाई। कब दिया था? पाँच जुलाई उन्नीस सौ तैंतालीस। पाँच जुलाई उन्नीस सौ तैंतालीस में इन्होंने कहा था कि दिल्ली चलो, ये नारा दिया था। और इन्होंने जापानी सेना के साथ मिलकर ब्रिटिश मतलब इन्होंने आक्रमण किया था, जो कि इन्होंने इन्होंने बर्मा जो कि महाराष्ट्र में है, इम्फाल है, कोहिमा, यहाँ पर जमकर मोर्चा किया और ब्रिटिश सेना को हरा दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। तेरहवां क्वेश्चन आपके सामने दिख रहा होगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हिस्ट्री से है ये भी, कि गांधी इरविन समझौता कि किसके किससे संबंधित है। और क्वेश्चन तेरहवा आपके सामने दिख रहा होगा कि गांधी इरविन समझौता किससे संबंधित है। तो ये ऑप्शन है हमारे पास सविनय अवज्ञा आंदोलन से, असहयोग खिलाफत आंदोलन से, रोलेट एक्ट से, रोलेट आंदोलन से या भारत छोड़ो आंदोलन से। तो आपको जल्दी से आंसर देना है कि गांधी इरविन समझौता किससे संबंधित है। तो ये संबंधित है दोस्तों, मतलब ये गांधी इरविन इरविन समझौता है जो कि सविनय अवज्ञा आंदोलन से संबंधित है। ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर करेक्ट हो जाएगा। तो ये कब हुआ था? तो ये हुआ था पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस को। पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस को गांधी इरविन समझौता हुआ था। ये गांधी और गांधी जी को तो आप जानते हो, लेकिन इरविन को भी जान लीजिए आप। ये वॉयस राय थे, लॉर्ड इरविन इनका पूरा नाम था, वॉयस राय लॉर्ड इरविन, और गांधी जी थे। इनके बीच में मतलब पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस को सम्मेलन हुआ था। द्वितीय गोल में सम्मेलन से पहले इन्होंने समझौता कर लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, इसमें ए ऑप्शन करेक्ट है। ऑप्शन क्वेश्चन चौदह आपके सामने आ गया है। ऑप्शन क्वेश्चन है कि किस नदी को ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी माना जा गया है? किस नदी को ऋग्वेद में, ये ऋग्वेद पूछ रहा है, क्वेश्चन को आप ध्यान से पढ़े कि ऋग्वेद में सबसे पवित्र, यानी पवित्र नहीं सबसे पवित्र माना गया है। तो ऑप्शन है आपके पास सरस्वती नदी, बी यमुना, सी गंगा या इनमें से कोई नहीं। दोस्तों वर्तमान में तो आपको पता ही होगा कि गंगा नदी को सबसे पवित्र मानते हैं, लेकिन क्वेश्चन के अकॉर्डिंग देखें हम तो ये ऋग्वेद की पूछ रहा है। तो ऋग्वेद की हम बात करें तो सरस्वती नदी को ही सबसे पवित्र नदी माना गया है। ऐसा कहा जाता है कि ऋषि मुनि सरस्वती नदी का पानी पीकर ही इन वेदों की रचना की थी, और सरस्वती का पानी पीने से मतलब लोगों को ज्ञान की भी प्राप्ति होती थी, इसलिए इस नदी के पानी को पवित्र माना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन और आखिरी क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। ये भी हिस्ट्री से है कि चौरी चौरा नामक प्रसिद्ध स्थल कहाँ है। ये भी बहुत से एग्जामों में पूछा गया है कि चोरी चौरी चौरा नामक प्रसिद्ध स्थल कहाँ पर है। ऑप्शन ए है गोरखपुर में, ऑप्शन बी है आगरा में, ऑप्शन सी है इलाहाबाद में, ऑप्शन डी है लखनऊ में। तो जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा।
इसका आंसर होगा ए, गोरखपुर में। आपको पता ही होगा गोरखपुर जो कि यूपी यानी कि उत्तर प्रदेश में है। यहाँ क्या हुआ था दोस्तों कि 5 फरवरी 1922, तारीख आपको याद रखनी है, पाँच फरवरी, 5 फरवरी 1922 को क्या हुआ था, तो 5 फरवरी 1922 को 22 पुलिसकर्मी एक चौकी में बैठे हुए थे। तो उन उस चौकी में क्या हुआ कि मतलब ये स्वतंत्रता सेनानी थे ना, ये उस चौकी में आग लगा दी और जो मतलब उसमें चौकी में जो 22 पुलिसकर्मी थे उनमें से ऐसा माना जाता है कि एक थानेदार भी था और 21 पुलिसकर्मी थे जो कि सब जल के मतलब जिंदा ही मर गए थे उस आग में। तो उसे मतलब चौरा चौरी कांड के नाम से इतिहास में जाना जाता है। तो चलिए दोस्तों, आज बताइए आपको आज की क्लास कैसी लगी, इसमें ऑप्शन का करेक्ट आंसर रहेगा। और अभी तक आपने धाकड़ साइंस क्लासेस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें और इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और इसी वीडियो की पीडीएफ आपको प्राप्त करने के लिए धाकड़ साइंस क्लासेस के Telegram को जरूर ज्वाइन करें, वहाँ पर पीडीएफ मिल जाएगी आपको। और, और भी कुछ आपके डाउट हो तो वीडियो के नीचे कमेंट ज़रूर करें। और नेक्स्ट वीडियो जल नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं अब। धन्यवाद दोस्तों।